Well, so good evening to all of you. Good evening, good evening. मेरी आवाज क्लियर आ रही है सभी को? प्लीज बताओ। गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। मेरी आवाज क्लियर आ रही है? लॉ का पेपर इजी था आज? यस, लॉ का पेपर इजी था? <laughs> Yes, very good, very good, very good. तो चलिए, आपका लॉ का पेपर हो गया, अब बारी है टैक्सेशन की। आप टैक्सेशन के लिए रेडी हो? यस और नो? बोलिए यस सर। ओके, जोश कैसा आपका? हाउस द जोश? बोलिए हाय सर। <laughs> चलिए दोस्तों, तो यहाँ पे चलो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करेंगे अबाउट हमारा एक GST का प्लान कैसे रहेगा for next three to four days, क्योंकि आपको income tax as well as GST दोनों सब्जेक्ट मैनेज करना है और दोनों को अगर एक साथ देखें तो वास्ट भी है और आपको अब सफिशिएंट टाइम आपके एग्जाम के लिए मिल चुका है। तो आपका आने वाले तीन दिन का प्लान कैसे होना चाहिए इंक्लूडिंग टुडेज प्लान। ओके, तो यहाँ पे आप अच्छे से समझ लीजिएगा और आपको किस तरह से पढ़ना है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। सो चलिए, ये यहाँ पे आ, आपका GST का प्लान कैसे होना चाहिए, तो मैं आपको ये बता दूं, जैसा आज अब मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको ये बता दूं कि इवन दो आपको अब तीन दिन का गैप दिया हुआ है, लेकिन आपको यहाँ पे रिलैक्स नहीं होना है। ओके, ये अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, क्योंकि टैक्सेशन में वैसे टाइम की बहुत कमी पड़ती है और एक दिन का जो गैप रहता है वो बहुत कम होता है, तो स्टूडेंट्स को यही नहीं समझता है कि क्या पढ़े और क्या ना पढ़े। पर आपको अब इलेक्शन ने अपॉर्चुनिटी दी है और भगवान ने अगर आपको ये अपॉर्चुनिटी दी है तो आपको बहुत अच्छे से टैक्सेशन में dt और GST अच्छे से पढ़ लेना है दोस्तों। इसलिए कहीं पे भी आपको रिलैक्स नहीं होना है, ऐसे ही समझना है कि परसों ही पेपर है और उसके हिसाब से आपको पूरी तैयारी करनी है। क्या सब रेडी है? यस और नो? बोलिए यस सर। ओके, जोर से बोलिए यस सर। ओके, अब एक सवाल आया कि सर डर, डर लग रहा है सर GST पास करवा दो। अरे भाई साहब, डर किस बात का, GST में जरूर आपको अच्छे आएंगे, फोर्टी प्लस तो मिलेगी आउट ऑफ फिफ्टी। ओके, हाँ, यहाँ पे किस तरह से आपको पढ़ना है हम आज बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, जैसे अभी मैं अभी आपको बता देता हूँ कि अभी जो है यहाँ पे अगर आपने इनकम टैक्स भंवर सर के पास किया होगा तो अभी भंवर सर का सुपर थर्टी मैराथन अभी यहाँ पे अराउंड सिक्स टू सेवन आवर्स है, वो सुपर थर्टी मैराथन अभी आप कंप्लीट कर लो इनकम टैक्स का। या आपने जो भी फैकल्टी का यहाँ पे क्लास किया होगा, अगर उनके कुछ सुपर थर्टी क्वेश्चंस के मास्टर क्वेश्चंस के मैराथन है तो वो जो है बिना टाइम वेस्ट किए चुपचाप वो गो थ्रू कर लो और वो कंप्लीट कर लो। यहाँ पे अगर यहाँ पे कोई आपके पास रिवीजन लेक्चर्स अवेलेबल नहीं है तो कोई बात नहीं है, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है आपके dt के जो आपको टफ लगते हैं लाइक पीजीबीपी, कैपिटल गेन या फिर टीडीएस टीसीएस वाले, तो वो अभी कंप्लीट कर लो। तो अभी जो है आपको बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। ओके, अगर आपके फैकल्टी के मैराथन सेशंस अवेलेबल है इनकम टैक्स के, जैसे भंवर सर का अवेलेबल है, तो आप उनका कर लो। और उसके बाद में ओके हमें GST की प्लानिंग कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। नाउ बात करते हैं अब डे टू यानी कल के दिन। कल के दिन में अगर आपको ये प्लान लिखना है तो बिल्कुल लिख लीजिएगा। ओके, कल के दिन में आपका जो है यहाँ पे मॉर्निंग में, आई रिपीट मॉर्निंग में आपको सबसे पहले GST उठाना है। ओके, मॉर्निंग में आपको यहाँ पे आज का dt का रिवीजन करने के बाद मॉर्निंग में छः से सात बजे उठना है और अपना प्लानिंग GST से स्टार्ट करना है। GST में आपको कौन-कौन से टॉपिक्स पहले कंप्लीट करना है मैं आपको बता दूं। ओके, सो दोस्तों यहाँ पे GST में आपको सबसे पहले लेना है प्लेस ऑफ सप्लाई। इसके ऊपर हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, इसलिए प्लेस ऑफ सप्लाई ये चैप्टर पढ़ते वक्त आपको जो रेगुलर बुक दिया है या फिर जो, जो स्टूडेंट्स ने लास्ट बैच किया होगा, तो मैंने ट्रांजिशन बैच में आपको जो मटेरियल प्रोवाइड किया हुआ है प्लेस ऑफ सप्लाई वगैरह का, तो place of supply regular material से बहुत अच्छे से कर लो। ओके, और यहाँ पे इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी, यानी जो भी क्वेश्चंस मैंने आपको रेगुलर बैच में सॉल्व करवाया है, मटेरियल में दिए हैं, वो क्वेश्चंस भी आप अच्छे से कर लेना। प्लेस ऑफ सप्लाई पे हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पे थ्री टू फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, प्लस एमसीक्यू में भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। दूसरा चैप्टर आपको जो लेना है मॉर्निंग में वो है आईटीसी, इनपुट टैक्स क्रेडिट। ये चैप्टर आपको अच्छे से कर लेना है। जब आप ये चैप्टर देखोगे इनपुट टैक्स क्रेडिट, तो यहाँ पे आपको ओके चार्ट के बेस पर फटाफट रिवाइज कर लेना है और आपके क्वेश्चनर के एग्जाम क्वेश्चंस और आरटीपी के क्वेश्चंस प्रायोरिटी में देख लेना है। हाँ, रेगुलर बुक में जाने की जरूरत नहीं क्योंकि आईटीसी आपका अच्छा हुआ है, जहां नहीं समझा वहां रेगुलर बुक में जाइएगा। लेकिन ओके चार्ट से आपने फटाफट रिवीजन कंप्लीट करने के बाद ओके क्वेश्चन पर प्रैक्टिस करना, अगर हो सके तो एग्जाम का न्यूमेरिकल क्वेश्चन एक या दो क्वेश्चन सॉल्व करके देखना फॉर the क्या आईटीसी। नेक्स्ट टॉपिक आपको जो कंप्लीट करना है वो TDS and TCS. I repeat, okay, तो टीडीएस और टीसीएस जो है टीडीएस टीसीएस भी आपको अच्छे से कर लेना है। टीडीएस क्योंकि इस पर भी इस बार क्वेश्चन 100% आएगा, तो टीडीएस टीसीएस मैंने जो ट्रांजिशन बैच में आपको पढ़ाया था, ओके, वो टीडीएस टीसीएस आपको कंप्लीट कर लेना है। ओके, और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो भी मैंने आपसे सॉल्व करवाया है, ओके, वो भी सॉल्व कर लेना है। मैं आपको ये बता दूं कि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो है, अगर आपको टीडीएस टीसीएस रिलेटेड या प्लेस ऑफ सप्लाई से रिलेटेड क्वेश्चन चाहिए तो मैं अपनी जीनी बुक की लिंक भी आपको अटैच कर रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन जरूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने आपका सब इंपॉर्टेंट रिसोर्स मटेरियल की लिंक दी हुई है। साथ साथ में मैंने ओके यहाँ पे रैपिड रिवीजन की Telegram लिंक दी है। अगर आपको कुछ भी रिक्वायरमेंट हो तो आप रैपिड रिवीजन ओके देख सकते हो, उसमें मैं इंफॉर्मेशन शेयर करता हूँ। ओके, और यहाँ पे मैंने ओके एक ऐसे लिंक बनाए जिसमें सारे इंपॉर्टेंट ओके लिंक्स, जैसे यहाँ पे अमेंडमेंट्स की, आरटीपी के डिस्कशन की, उसके बाद में जीनी बुक की, एमसीक्यू की सारी लिंक्स मैंने उसमें दिए, तो आपको एक ही जगह पूरा मटेरियल मिल जाएगा। उसके बाद में आप कंप्लीट करना सीएल कंपोजिशन लेवी, ओके, और value of supply. Okay, value of supply में एक और दो क्वेश्चंस एग्जाम के आरटीपी के ऐसे न्यूमेरिकल क्वेश्चन सिलेक्ट करना कि जो आप पूरा प्रेजेंट करके देखो और उसके रिमार्क्स पे ज्यादा एम्फेसाइज करो। तो इस तरह से मॉर्निंग सेशन में तीन से चार घंटे में आपको ये चैप्टर्स कंप्लीट करने हैं GST के। और फिर, फिर आफ्टरनून में आपको इनकम टैक्स ले लेना है। इवनिंग में मेरा GST का सुपर थर्टी मैराथन आएगा। ओके, आज आप dt का कंप्लीट कर लो, कल इवनिंग में एक super thirty marathon okay around seven hours का रहेगा। तो आप ओके अराउंड अगर पाँच बजे ओके हम इसका टाइमिंग रहेगा कि टुमारो इवनिंग फाइव पीएम, 5 पीएम को मेरा सुपर थर्टी मैराथन रहेगा। ओके, ये लाइव स्ट्रीमिंग में रहेगा। आपने अगर सुपर थर्टी मैराथन देख भी लिया होगा तभी ये लाइव स्ट्रीमिंग में वन सिटिंग में पूरा देख लेना। वन सिटिंग में आपको पूरा देखने का फायदा होगा कि ये जो चैप्टर्स आपको इंपॉर्टेंट करने ऑन प्रायोरिटी आपने कर लिए, मैराथन सेशन में सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के सारे चैप्टर्स आपके कवर हो जाएंगे। चलिए, इससे आपका एक सुपर कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा। और ये मैराथन सेशन में मैं आपको बता दूं कि मैंने सारे वो इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स, सारे इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट जो हमारे क्वेश्चनर में एग्जाम में पूछे, आरटीपी में कोई पूछे, वो सारे मास्टर क्वेश्चंस में ले लिए। ओके, आपने अगर ये देख भी लिया होगा तो भी लाइव स्ट्रीमिंग में वन सिटिंग में आपने देख लेना। मैं सच में कहता हूं आपका सुपर सुपर कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा। तो चलिए कल का आप इस तरह से प्लान कीजिएगा। नाउ नेक्स्ट ओके सेवन को आप जो है कोई वन स्लॉट मॉर्निंग, आफ्टरनून या इवनिंग, आपको जो भी कंफर्टेबल होगा वो कंफर्टेबल स्लॉट में आपने ये टॉपिक कंप्लीट करने हैं। Registration, time of supply, exemptions, हाँ exemption, accounts and record, supply and RCM. मैं आपको ये कह दूं कि एग्जम्पशन जो है वो एग्जम्पशन आप, मैंने जो भी आपको चार्ट्स बनवा के दी है वो चार्ट्स कवर कर लेना, साथ साथ में ओके उसके क्वेश्चन कवर कर लेना।
रजिस्ट्रेशन चार्ट से फटाफट कंप्लीट करो, क्वेश्चन आंसर कर लो। तो मैं आपको ये कहूंगा कि registration, time of supply, exemption, account records, supply and RCM, ये चार्ट से अगर आप फटाफट कंप्लीट करो और मोर आप एम्फेसाइज करो एग्जाम के और आरटीपी के क्वेश्चंस जो मेरे क्वेश्चनर में दिए हैं, ओके, वो गो थ्रू करना। कोई एक आधा क्वेश्चन आपको ऐसा लगे कि लिख के देखना है तो वो लिख के देख लेना। तो कोई एक स्लॉट में आपने इतने चैप्टर्स सेवन को कंप्लीट कर लेना। उसके बाद में हम बात करेंगे एट को। एट को जो है ओके, एक स्लॉट में मॉर्निंग आफ्टरनून में जो भी है आप रिमेनिंग टॉपिक्स जो भी बचे जैसे इनवॉइस, ईवे बिल, रिटर्न वगैरह, तो ये चैप्टर्स आप जो है कंप्लीट कर सकते हो। ये चैप्टर्स में मैं आपको कहूंगा कि अगेन मेरा चार्ट और यहाँ पे क्वेश्चनर्स के क्वेश्चन इन पे ज्यादा एम्फेसाइज करना। ओके, फिर रिसेंट आरटीपी जो है एक बार गो थ्रू कर लेना, मैंने इसका वीडियो भी रिकॉर्ड करके दिया था, पर चलिए आपको वीडियो के लिए टाइम ना मिले तो एक बार रिसेंट जो आपके एग्जाम के आरटीपी है वो कंप्लीट करना और एग्जाम के क्वेश्चंस ओके जो भी चैप्टर्स के आपको रह गए हैं वो एग्जाम के क्वेश्चंस गो थ्रू कर लेना। तो ये आपको जो है एट को कर लेना है। नाइन्थ के मॉर्निंग में एक बार अमेंडमेंट्स आपको रिवाइज कर लेनी है। अमेंडमेंट की समरी नोट्स जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए उसमें समरी नोट्स भी मिल जाएगा, उसमें वीडियो भी मिल जाएगा अमेंडमेंट्स का। अगर अमेंडमेंट्स का वीडियो आपने देख लिया होगा तो ओके एक बार, या फिर समरी फटाफट देख के कंप्लीट कर लेना। ओके, आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं ये बता दूं, सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको ये बता दूं कि यहां पे जैसे एग्जाम का जो मॉर्निंग स्लॉट आपको मिलता है, मॉर्निंग स्लॉट में ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट मैंने अ, जो अमेंडमेंट की समरी दी है, तो अमेंडमेंट की समरी में कुछ लिमिट्स आपको याद रखनी पड़ती है, तो वो सारी समरी में दी है, तो अमेंडमेंट की समरी जरूर देख लेना। उसमें इंटरेस्ट रेट, कहाँ कहाँ थ्रेशोल्ड्स यूज किए गए हैं, कहाँ कहाँ लिमिट्स दी गई है, ओके, कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स दिए हैं जो आपने एग्जाम के पहले पढ़ के जाने चाहिए, वो मैंने उसमें दिए हुए हैं, इसलिए वो जरूर आप एक बार पढ़ लेना। तो इस तरह से हाँ, और जो मेरा क्वेश्चनर का लास्ट चैप्टर है GST कंपटीशन ऑफ GST, उसमें चार क्वेश्चंस मैंने दिए जो आपको एट टू टेन मार्क्स के आते हैं। उसमें से दो क्वेश्चंस अगर हो सके तो एट्थ को इवनिंग में या नाइन्थ को मॉर्निंग में दो क्वेश्चंस हो सके तो अच्छे से देखकर और एक आधा क्वेश्चन सॉल्व करके होता है हाफ ओवर का टाइम देके, तो वो जरूर आपने कर लेना। तो इस तरह से आपको जो है ओके, इस तरह से आपको पूरा अपना टाइम शेड्यूल बनाना है। अगर किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो वो स्क्रीनशॉट ले सकता है ये टाइम शेड्यूल का। और GST जिस तरह से मैंने कहा कि पहले कौन से चैप्टर्स आपको कंप्लीट करना है, उसके बाद कौन से कंप्लीट करना है, तो इस सीक्वेंस में आपको जाना है। तो आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो, फटाफट ले लो। और नाइन वो लास्ट वाला chapter competition of GST, at least उसमें के दो क्वेश्चंस एट को इवनिंग को या नाइन को मॉर्निंग को अच्छे से देख के चले जाना। ओके, अगर चारों क्वेश्चंस देख सके तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, ठीक है।
चलिए, तो ये आपका कंप्लीट प्लान लेना है। तो अब आपको दोस्तों क्या करना है, कल इवनिंग 5 पीएम, कल इवनिंग 5 पीएम ओके मेरा GST super 30 marathon live streaming में आएगा। और ये ल-, सुपर 30 मैराथन, इसमें मैंने सारे अमेंडमेंट के क्वेश्चंस और रियली बहुत अच्छा डिस्कशन किया है, आपने देख लिया होगा। तो ये एक बार पूरा वन सिटिंग में ओके आपने कंप्लीट कर लेना है। और इसको ओके इस ये मैराथन में रिवीजन के साथ साथ मैंने सारे मास्टर क्वेश्चंस भी कवर कर लिए दोस्तों। तो चलिए ओके ये मैंने प्लान बना के दिया है। कल इवनिंग में मिलते हैं 5 पीएम को फॉर GST super 30 marathon. Okay, जो हमारा सेशन मैंने ओके सुपर 30 क्वेश्चंस लिए उस पर हमारा डिस्कशन रहेगा। तो चलिए दोस्तों ओके मैंने ये प्लान आपको बना के दिया, इसी प्लान के हिसाब से आपको जाना है। और कुछ बातें आपको याद रखना है, और वो कौन सी, अभी पढ़ते वक्त ओके किसी भी सूरत में आपको रिलैक्स नहीं होना है, पूरी ताकत लगा दो। ओके टैक्स में आपको 80 प्लस लाना है और GST में 40 प्लस लाना है। ओके तो यस, और ये बात जो मैं क्लास में कहता हूं ये अभी फॉलो करना। ओके कहो जोर से लंबी सांस लेके, जो भी हुआ अच्छा हुआ और जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करने हैं। तो इस बार हमें बिल्कुल अच्छे मार्क्स मिलेंगे। दूसरी बात आपको कह दूं, आपका अकाउंट्स का या लॉ का पेपर कैसा भी गया हो, कुछ छोटी-छोटी मिस्टेक्स हुई हो या फिर अच्छा नहीं भी रहा होगा, तो भी आपको ज्यादा सोचना नहीं है। अब पूरा फोकस आपको टैक्सेशन पे लगाना है और टैक्सेशन में ओके आपको अच्छा कवर करना है। दूसरी बात मैं आपको कहूं कि देखो बेटा, अभी तक आपने इतनी मेहनत की है, इतने क्लासेस किए, पढ़ाई की है, घंटों पढ़ाई की है, अब ये लास्ट टाइम है और यहाँ हिम्मत नहीं हारना है। कुछ हो सकता है अकाउंट्स में आपका कुछ पॉइंट्स पे ओके छूट गया हो, रह गया हो या व्हाट एवर इट में भी ओके, अब उसके बारे में नहीं सोचना है क्योंकि उसको आप नहीं बदल सकते। अब आने वाले टाइम के बारे में सोचना है और ये 3 दिन इफेक्टिवली ऐसी पढ़ाई करना है कि जो भी कमियां रह गई अब टैक्सेशन के पेपर में पूरी करना है, dt और GST. हाँ ध्यान रहे ओके GST में ओके पहले क्वेश्चन पेपर केयरफुली देखना है आपको। क्वेश्चन पेपर में बहुत सी बार स्टूडेंट्स मिस्टेक करते हैं। नाउ यहाँ पे एमसीक्यू क्वेश्चन जो आपको आए उसमें ओएमआर कॉपी अलग आएगी। उसके बाद में GST और इनकम टैक्स में क्या सिलेक्शन करना है, पहले GST सॉल्व करना है या इनकम टैक्स सॉल्व करना है, पेपर केयरफुली पढ़ना है, उसके बाद में ओके डिसीजन आपको लेना है। चलिए दोस्तों, तो मैं यहाँ पे इतना ही कहूँगा कि आपका इनकम टैक्स का पेपर बहुत अच्छा जाएगा। ये 3 दिन बहुत अच्छे से यूटिलाइज करो ओके, और आने वाला टाइम आपका रहेगा। मेरी बेस्ट विशेस आपके साथ है। मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि अब आपका अगर आप dt का मैराथन कर रहे हो तो वो स्टार्ट होने वाला है। तो कल मिलते हैं 5 पीएम को okay for super 30 marathon of GST. Thank you so much. ठीक है।
चलिए डन। तो आपको सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और मैक्सिमम ये वीडियो जो है, ये जो प्लानिंग है शेयर कीजिएगा और अपने कमेंट्स जरूर दीजिएगा अब कमेंट्स में, ठीक है। मिलते हैं कल शाम को 5 पीएम को। Thank you so much, bye to all of you.